Hello and welcome आज के इस वीडियो में हम uh, वो calendar tricks कंटिन्यू कर रहे हैं। उससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड किया था that that trick was for the year from 1900 to 1999 ठीक है? और uh, उस वाली ट्रिक में हमने थोड़ी सी स्लाइट चेंज करनी है सो that कि वो वाली ट्रिक एप्लीकेबल हो जाए फ्रॉम 2000 टू 2099 ठीक है? वो मैं आपको एक एग्जांपल दो चार करा के दिखा दूँगा कि उस ट्रिक में हमने क्या चेंज करनी है, ठीक है? तो let's start start करते हैं हम। पहले जो हमने दो चीज़ें याद रखनी है वो है digit code for months and digit code for week days ठीक है? तो वो तो आपको याद हो चुके होंगे। For January it was one for Feb it was four for March it was four for April zero May के लिए two it was two only June के लिए फाइव जुलाई के लिए ज़ीरो अगस्त के लिए थ्री एंड सितंबर के लिए सिक्स अक्टूबर के लिए one November four and this one six अब इसका तो आ, आसान काम है। It is one two three four five six and zero ठीक है? अगर थोड़ी सी मैं बात बता दूँ कि ये चीज़ आप कैसे याद रखोगे तो वो पहले पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको बोला था you can just remember it ये जो पहले तीन है इट इज़ ट्वेल्व का स्क्वायर एंड उसके बाद के जो तीन है इट इज़ फाइव का स्क्वायर ठीक है दैट्स ट्वेंटी फाइव एंड उसके बाद के तीन दैट इज़ सिक्स का स्क्वायर इनको आपको ऐसे याद रखना है, आपको ऐसे याद रखना है, पहला वन फोर फोर होगा तो लास्ट वन फोर सिक्स होगा, ठीक है। अब इसका तो कोई है नहीं, ये तो आराम से आपको याद रहेगा, ठीक है। अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ सो that कि आपको ये चीज़ अच्छे तरह से समझ में आए, ठीक है। So let us start with this it is first November two thousand and three ठीक है। तो ये फ़र्स्ट नवंबर टू थाउज़ेंड थ्री हम चेक करेंगे। तो पहले आपको याद है कि पहला जो चीज़ है आपको लास्ट के दो डिजिट लिखने होते हैं, ठीक है, वो तो आपको याद है। दूसरा क्या होता है, हम इसको क्या करते थे, फोर से डिवाइड जो क्वोशेंट आता था वो यहाँ पे लिखते थे, ठीक है। लेकिन फ्रॉम 2000 टू 2099 ट्रिक में जो स्लाइड चेंज आएगी वो यहाँ पे आएगी, आपको यहाँ पे हमेशा वन डालना है, ठीक है। 103 बनेगा। अब 103 को जब आप फोर से डिवाइड करोगे, it is four twenty five are hundred, नीचे तीन, तो क्वोशेंट हमारा जो बचेगा दैट इज ट्वेंटी फाइव. फिर तीसरा जो लिखना होता है आपको that is the code for November, that is four, वो आपको बताया यहाँ पे। And the last one is कि इसके डेट जो होगा वो यहाँ सीधे ऐसे, ठीक है? तो फिर लास्ट पे इनको ऐड करो तो इट विल बी वन जब आप इसको कैलकुलेट करोगे four plus five four plus one is five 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 ten thirteen तो थ्री एक one is carried over so three three बनेगा। It is one three three तो बस काम हो गया। वन थ्री थ्री को आपको फिर याद है, इसको आपने सेवन से देखना है, सेवन से निकलेगा कि नहीं। Seven one are is seven तो सब्ट्रैक्ट करोगे थर्टीन में, में से सेवन तो सिक्स, नीचे आएगा three, then seven into nine that is sixty three, नीचे आएगा ज़ीरो, ज़ीरो आएगा रिमाइंडर। तो ज़ीरो के कारस्पॉन्ड आपको देखना है कि किस वाले डे का ये कोड रहेगा, दैट इज़ सैटरडे. तो ये जो वाला जो दिन था इट वॉज सैटरडे, ठीक है। एक और एग्जांपल मैं ले रहा हूँ ताकि पूरा क्लियर हो जाए आपको। दैट इज़ एटीन फर्स्ट ले रहा हूँ मैं, फर्स्ट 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 फेब ले रहा हूँ एंड फर्स्ट फेब टू थाउजेंड, ठीक है, फर्स्ट फेब टू थाउजेंड ले रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें जो पहला चीज़ आपको करना है that is to take the last two digits आप लोगे, दैट इज़ ज़ीरो ज़ीरो. मैंने आपको बोला है जब 2000 से 2099 तक आ जाए बात तो आपने यहाँ पे वन डालना है, ठीक है। तो इसके बाद आपने 100 को निकालना है फोर से, ठीक है। फोर से निकालोगे it is twenty five, it is hundred here and then it is zero. तो क्वोशंट यहाँ पे आप लिखोगे, ठीक है, लिख लिया क्वोशंट। तो थर्ड जो आपका है फेब का कोड लिखना है, ठीक है। फेब का कोड क्या आएगा टू, फेब का कोड आएगा फोर, फोर आएगा फेब का कोड, ठीक है। लास्ट पे आपको लिखना है जो डे होगा दैट इज वन. तो इसको आपने एड अप करना है, ठीक है। जब एड अप करोगे four plus one is five, फिर फाइव टेन, तो यहाँ पे zero one is carried over that is three and it is one thirty. अब क्या हमने करना है, वन थर्टी से निकालना है, सेवन से निकालना है वन थर्टी को। सेवन वन आर इज सेवन, तो नीचे आएगा six and it is zero. Seven eight are fifty six, नीचे क्या आएगा फोर। क्या फोर के कारस्पॉन्डिंग हमारा आंसर होगा? फोर के कारस्पॉन्ड हमारा आंसर होगा क्या? नहीं। क्यों? पहले तो है यहाँ पे जो पिछले वीडियो में बोला था it is a leap year, और मंथ कौन सा है फेब, और फेब या जन हो तो वो यहाँ पे आपको लास्ट में क्या करना होता है वन माइनस।
सो थ्री के कारस्पॉन्डिंग हमारा आंसर रहेगा। और थ्री के कारस्पॉन्डिंग कौन सा डे है? दैट इज़ ट्यूसडे तो ये कौन सा दिन है? ट्यूसडे ठीक है? एक और एग्जांपल ले रहा हूँ, है ना? उससे क्लियर हो जाएगा आपका। ये थोड़ा सा नियर बाय डेट उठाऊँ ताकि आपको थोड़ा सा इसका फील हो जाए। दैट इज़ मैं उठा रहा हूँ एटीन जून ट्वेंटी ट्वेंटी ठीक है? परसों का दिन उठा रहा हूँ। तो यहाँ पे पहला काम आपको क्या करना है? पहले ये लिखो ट्वेंटी लास्ट डिजिट इसके आगे वन ठीक है? हो गया दूसरा, इसको फोर से निकालो फोर से देखो क्वोशंट क्या आएगा। जब फोर से इसको डिवाइड करोगे it is four thirty that is one twenty तो यहाँ पे thirty now the third point is कि जून का कोड लिखना है आपने। जून का कोड फाइव है, वो भी आ गया। लास्ट वन is की डे कौन सा है वो दैट्स एटीन अब इसको एड अप करो। एट फाइव इज़ थर्टीन तो one is carried over two three five two seven and फिर वन अब वन सेवन थ्री को हमने निकालना है किससे? सेवन से। सेवन टू आर फोर्टीन तो नीचे आएगा थ्री फिर three seven four are twenty eight नीचे आएगा फाइव क्या यहाँ पे हम माइनस वन करेंगे? लीप ईयर तो है, माइनस वन करेंगे, नहीं करेंगे, क्योंकि जो मंथ है, ना तो फेब है, ना तो जैन है, जून का है तो इसमें हम कोई चेंज नहीं करेंगे। इसके कारस्पॉन्डिंग डे देखेंगे तो वो आप चेक करोगे corresponding to five the day is Thursday that means इस दिन क्या था? थर्सडे अगर किसी को ये शक है ना कि किसी भी ईयर को अगर फोर से हम डिवाइड करें और उसको डिवाइड हो जाए, तब वो लीप ईयर बनेगा तो वो गलत बात है, ठीक है? ये तो सच है कि अगर कोई ऑर्डिनरी ईयर हो, लेकिन अगर सेंचुरी वाला ईयर हो, मान लो कि आपके पास है थ्री थाउज़ेंड थ्री थाउज़ेंड को फोर से डिवाइड होता है? हाँ जी, होता है, क्योंकि लास्ट के दो डिजिट्स को फोर से डिवाइड होता है तो होता है। अब ये सेंचुरी वाला ईयर है तो यहाँ पे आपको क्या करना है? फोर हंड्रेड से चेक करना है, क्या डिवाइड होगा? This and this will go तो ये बनेगा थर्टी अपान फोर जिसका डिवाइड नहीं होता। तो हम बोलेंगे कि थ्री थाउज़ेंड जो है it is not a leap year four से डिवाइड होता है, लेकिन फोर हंड्रेड से नहीं होता। ये आपको तब देखना है जब सेंचुरी वाला साल हो, ठीक है? थ्री थाउज़ेंड हो फोर थाउज़ेंड हो फाइव थाउज़ेंड ऐसे ऐसे करके तो you need to just check it hundred हो हंड्रेड टू हंड्रेड वो उन पे सेंचुरी वाले ईयर्स पे आपने एक तो फोर से डिवाइड करना है और फोर हंड्रेड से भी करना है। अगर दोनों से होता है तब वो लीप जाके लीप ईयर बनेगा, ठीक है?
तो ये this is enough I guess अब आपने सीख लिया होगा it is from 1900 to 2099 अगर कभी भी आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा that will be in this range ठीक है? सो दैट्स इट वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर पक्का से करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें, ठीक है? Thank you.